studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable. Black Death, the greatest population disaster. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। साल 1347, अक्टूबर का महीना। यूँ तो इस समय को ऐतिहासिक तिथियों की सूची में अक्सर याद नहीं किया जाता, लेकिन वो न भूल सकने वाला वक्त था। यूरोप का मौसम सर्द हवाओं से खुशगवार था। ब्लैक सी से लंबी दूरी तय कर एक दर्जन व्यापारिक जहाज सिसिली पोर्ट पर पहुँचे थे। बहुत इंतजार के बाद लोगों ने देखा कि जहाज किनारे को लग गए हैं, लेकिन उनमें से कोई बाहर नहीं उतर रहा है। लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा था। कुछ समय बाद जब वो खुद जहाज पर चढ़े तो उनके होश उड़ गए। जहाज में चारों तरफ लाशें पड़ी हुई थीं। लाशों के बीच कुछ जिंदा लोग जीवन की डोर थामे हुए थे। वहाँ मौजूद हर कोई ये सवाल लिए खड़ा था कि आखिर इतनी बड़ी संख्या में ये मौत कैसे हुई है। इस समय तक किसी को भी यह अंदाजा नहीं था कि आगे आने वाले समय में यूरोप में कितनी बड़ी तबाही मचने वाली है। असल में ये लाशें मौत का फरमान थीं और इन्हीं जहाजों से शुरू हुआ मौत का वो तांडव जो अगले कई सालों तक चला। मौत का ये सिलसिला धीरे-धीरे पूरे यूरोप में फैलने वाला था और एक महामारी यानी एपिडेमिक का रूप लेता है। देखते ही देखते यूरोप की आधी आबादी को इस महामारी ने लील लिया। इस महामारी का नाम था Black Death. लेकिन सवाल यह है कि यह बीमारी आई कहाँ से और इसका नाम Black Death क्यों रखा गया? इस जहाज में मरे हुए लोग आखिर किस देश की यात्रा करके लौटे थे और इस महामारी का दुनिया की आबादी पर क्या इंपैक्ट पड़ा और आखिर कैसे इस भयानक महामारी से यूरोप ने जंग को जीता? आइए आज इन सभी सवालों के जवाब समझते हैं। How did the disease spread? दोस्तों, थर्टीन्थ एंड फोर्टीन्थ सेंचुरी का इतिहास देखें तो यूरोप की हालत भी दूसरे देशों से ज्यादा अच्छी नहीं थी। नेचुरल डिजास्टर्स या फिर दूसरी डिजीजेस का असर जैसे बाकी देशों में होता था, यूरोप का हाल भी ठीक वैसा ही था। सन 1300 के आसपास नॉर्थ यूरोप में खाने पीने का एक बड़ा संकट पैदा हो गया था। इस क्राइसिस की सबसे बड़ी वजह मौसम का खराब होना था। अनाज की किल्लत इतनी ज्यादा होने लगी थी कि 300 गुना ज्यादा दाम पर अनाज बेचा जा रहा था। लोग भूख से बेहाल थे। यूरोप इस क्राइसिस से तो जैसे तैसे लड़ ही रहा था, लेकिन आने वाली तबाही के बारे में किसी को नहीं पता था कि वो यूरोप का क्या हाल करने वाली है। वो तबाही Black Death के रूप में यूरोप में आई थी।
हमने आपको शुरू में ही बताया कि साल तेरह अक्टूबर के महीने में सिसिली पोर्ट पर जो जहाज़ रुके थे, उनमें सामान के साथ लाशें भी आई थी। जब इन लाशों को उतारने का सिलसिला शुरू हुआ तो किसी को अंदाज़ा नहीं था कि जिन लाशों को वो उतार रहे हैं, वो सिर्फ़ लाश नहीं है, बल्कि एक महामारी की दस्तक है, जिसे Black Death के नाम से जाना जाएगा। लाशों को उतारने के बाद यूरोप में उन्हें दफनाने की तैयारी शुरू हो गई। दो दिनों तक लाशों को दफनाने का काम चलता रहा। यूरोप का मंजर यह था कि शहर का एक तबका कब्र खोद रहा था, दूसरा तबका लाशें दफना रहा था और तीसरा तबका लाश बन रहा था। एक था छोटा तबका जो न तो जहाज़ पर गया था, न ही पोर्ट के आसपास, लेकिन वो भी धीरे धीरे इस बीमारी के चंगुल में आ रहा था। जहाज़ से आई मौत यूरोप में अपने पैर पसारने लगी थी। असल में ये एक प्लेग था, जिसे Black Death का नाम दिया गया। सवाल अभी भी वही है कि यह बीमारी आई कहाँ से और फैली कैसे। इस बीमारी के स्प्रेड को लेकर रिसर्चर्स ने कई थियरी दी। किसी ने इसके जानवरों से फैलने की बात कही तो किसी ने इसे इंसानों से ही इंसानों में ट्रांसफ़र होने के दावे किए। बीमारी को लेकर एक दावा यह भी किया गया कि यह बीमारी सबसे पहले चाइना में आई और वहीं से पूरी दुनिया में फैली। जी हाँ, ये महामारी भी चाइना की ही देन थी। रिसर्चर्स ने इस बीमारी के फैलने के लिए चाइना को जिम्मेदार ठहराया। थर्टींथ सेंचुरी के दौरान एशिया में जहाज़ के ज़रिए ही दूसरे देशों में आना जाना और व्यापार करने का चलन था। यूरोपियन वर्ल्ड के साथ साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया की कनेक्टिविटी के लिए लैंड एंड वाटर रूट्स को डेवलप किया गया था। चाइना से मुख्यतः सिल्क का ट्रेड किया जाता था, इसीलिए इस रूट को सिल्क रोड कहा जाता था। 1346 में जब यूरोपियन शिप्स चाइना पहुँची, तब चाइना में प्लेग का कहर था। उस वक्त आज की तरह टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज़ और इंटरनेट तो था नहीं, इसीलिए यह खबर भी किसी को नहीं थी कि दूसरे देशों में क्या चल रहा है। यह बीमारी बेसिकली हवा से, खांसने, छींकने से और छूने से फैलती थी। उस दौर में मेडिकल साइंस ने इतना प्रोग्रेस नहीं किया था कि महामारी से बचा जा सके। रिसर्चर्स ने flea squirrels, rabbits, chipmunks, rats और चिकन्स को bubonic plague bacterium Yersinia pestis का कैरियर माना था। इसके अलावा एक बड़ा तबका यह मानता है कि अर्बन एरिया में रहने वाले रैट्स Black Death के कैरियर्स और ओरिजिनेटर दोनों थे। प्लेग के बैक्टीरिया इंफेक्टेड पर्सन के वाइटल ऑर्गन्स को सबसे ज़्यादा डैमेज करते थे। बता दें कि जो लोग इस बीमारी से इंफेक्टेड होते थे, उनकी बॉडी पर स्वोलन लिम्फ नोड्स डेवलप हो जाते थे। इन लिम्फ बॉयल्स में धीरे धीरे स्वेलिंग होती जाती थी और ये काले और डार्क पर्पल कलर के हो जाते थे। इन लिम्फ बॉयल से ब्लड और पस निकलता रहता था। इसके साथ ही ब्यूबोनिक प्लेग से सफ़र कर रहे पेशेंट की बॉडी में इंटरनल ब्लीडिंग भी होती थी।
इसके अलावा फीवर, वॉमिटिंग, डायरिया और टेरिबल पेन जैसे इसके सिम्टम्स थे। लोगों को ब्लड की खांसी भी होती थी। कुछ समय के बाद ब्लड सूख कर काला हो जाता था, जिसकी वजह से स्किन और बॉयल्स काले पड़ जाते थे और इसी वजह से इसे Black Death का नाम दिया गया। बीमार इंसान की पाँच से सात दिनों में मौत हो जाती थी। शुरुआती साल में इसे ग्रेट मॉर्टेलिटी के नाम से जाना जाता था, लेकिन बाद में इसे Black Death कहा गया। प्लेग से अफेक्टेड रैट्स यानी चूहे यूरोपियन शिप्स में सवार हो गए थे और फिर चाइना से यूरोप के सफर के दौरान प्लेग फैल गया। शिप पर किसी तरह का कोई डॉक्टर नहीं था, इसलिए इससे राहत नहीं, बस मौत मिलती गई। रिपोर्ट्स की माने तो सबसे पहले यूक्रेन, क्राइमिया में पहुँचे शिप्स से चूहों ने एंट्री की और यही वो शिप्स थे जो सिसिली पोर्ट पहुँचे थे, जिसके बाद लाशों के जरिए इस महामारी ने यूरोप में एंट्री की। एट मंथ्स के अंदर ही प्लेग ने अफ्रीका और एशिया के देशों को भी अपनी चपेट में ले लिया था, लेकिन सबसे ज्यादा इंपैक्ट यूरोप और उसके देशों पर हुआ था। यूरोप में Italy, Spain, England, France, Austria, Hungary, Switzerland, Germany, Scandinavia और बाल्टिक रीजन तक इस बीमारी ने अपने पैर पसार लिए थे। आइए जानते हैं कि यूरोप पर Black Death का क्या असर पड़ा। Impact of Black Death in Europe. China से शुरू हुई बीमारी ने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी थी। Black Death ने सबसे पहले इटली और फिर पूरे यूरोप को अपनी चपेट में ले लिया। इंसानों से लेकर जानवर तक सभी काल के मुँह में समा रहे थे। शहर में चारों तरफ जहाँ तक भी नजर जाती, वहाँ तक इस बीमारी का असर दिख रहा था। कहा जाता है कि मरने वालों की संख्या पहले हजार, फिर लाख और फिर लाखों तक पहुँच गई। एक अनुमान के मुताबिक 1350 तक Black Death के कहर से यूरोप की 60 परसेंट यानी एक तिहाई आबादी मौत के मुँह में समा चुकी थी। बता दें कि उस समय यूरोप की Population 50 टू 52 मिलियन थी। एशिया और अफ्रीका में भी मौत का आंकड़ा 25 लाख के पार पहुँच गया था। इसके मोर्टेलिटी रेट्स की बात करें तो हर जगह की मोर्टेलिटी रेट अलग थी। कहीं पर यह वन एट्थ थी, यानी आठ लोगों को अगर यह बीमारी हो रही थी तो उसमें से एक मौत हो रही थी, तो कहीं पर यह टू थर्ड थी, यानी तीन में से दो की मौत। हम इसके बारे में एकदम सटीक डेटा निकाल भी नहीं सकते, क्योंकि उस वक्त ऐसा कोई सोर्स नहीं था जो इसे सेव करके रख सके। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि बहुत बड़ी संख्या में लोग इस बीमारी की वजह से मारे गए थे। एक बार में ही इतनी बड़ी संख्या में लोगों के मरने की वजह से यूरोप के सोशल और इकोनॉमिक कंडीशंस पर बहुत भारी असर पड़ा।
इसकी वजह से लेबर फोर्स कम हो गया और वेजेस अप हो गई। आधी आबादी के खत्म होने से यूरोप में लगभग गरीबी खत्म हो गई, लेकिन लेबर्स की कमी हो गई। ट्रेड बिल्कुल खत्म सा हो गया और रिसेशन का दौर शुरू हो गया, क्योंकि कोई भी खरीदने वाला बचा ही नहीं था। रोजमर्रा की चीजों की कमी होने लगी थी, रोजगार के अवसर खत्म हो गए थे और चारों तरफ अनएम्प्लॉयमेंट फैल गई थी। इसकी वजह से भूखमरी फैली। प्लेग से जितनी मौतें नहीं हुई, उससे ज्यादा भूखमरी से लोगों ने दम तोड़ा। इसकी वजह से उस वक्त के सारे वॉर्स भी रोक दिए गए, क्योंकि सबसे बड़ा वॉर तो इस बीमारी के साथ पूरा यूरोप ही लड़ रहा था। इस Black Death का एक असर लोगों में अंधविश्वास के रूप में भी दिखा। यूरोप के लोगों में प्लेग को लेकर अंधविश्वास खूब फैल गया था। जैसा कि ये एक ह्यूमन नेचर है कि हमें अगर किसी चीज का हल नहीं मिलता तो हम भगवान के पास जाते हैं। उस वक्त भी कुछ ऐसा ही हुआ। लोगों के पास इस बीमारी का इलाज नहीं था, इसलिए लोगों ने गॉड की तरफ देखना शुरू किया। लोगों को लगता था भगवान ने इंसानों से मुंह फेर लिया है, इसीलिए ये सब हो रहा है। कुछ लोग इसे काला जादू भी कहते थे। इस लॉजिक के हिसाब से प्लेग को दूर करने का एकमात्र तरीका भगवान से माफी मांगना था। कुछ लोगों का मानना था कि ऐसा करने का दूसरा तरीका हिरेटिक्स और अदर ट्रबल मेकर्स से अपनी कम्युनिटीज को शुद्ध करना है। इसकी वजह से एंटीसेमिटिज्म फैला। दरअसल यूरोप में कुछ लोगों का मानना था कि यह Black Death बीमारी जूज यानी यहूदियों ने फैलाई है। इसी वजह से जूज को टारगेट किया गया। 1348 और 1349 में कई हजार जूज का नरसंहार किया गया। उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाया गया और जगह-जगह जूज की मॉब लिंचिंग शुरू हो गई। हजारों लोग इस डर से नॉर्थ यूरोप की तरफ भाग गए, जहां वो लोग शहरों की भारी भीड़ से सेफ हो सकते थे। फिलिप जाइगलर ने अपनी बुक द Black Death में लिखा है कि इस दौरान एक अलग ही पंथ का राइज हुआ, जिसे द व्हिपिंग कल्ट कहा गया। इसमें आठ लाख लोग शामिल थे। ये लोग दूसरे लोगों के सामने अपने आप को कोड़े मारते थे। ऐसा करके ये लोग ये प्रूव करना चाहते थे कि चर्च में इस बीमारी को खत्म करने की ताकत नहीं है। ये चर्च की अथॉरिटी के खिलाफ एक यूनिक तरह का प्रोटेस्ट था। कुल मिलाकर प्लेग ने जाते जाते समाज में कई नई विचारधाराओं को जन्म दे दिया। खैर, तमाम कोशिशों के बाद यूरोप ने धीरे धीरे इस महामारी से उभरना शुरू कर दिया। प्लेग को लेकर एक बात यह भी कही जाती है कि भले ही इस अनचाही महामारी ने यूरोप में तबाही मचाई, लेकिन कहीं ना कहीं इसने यूरोप में विकास का रोड मैप भी तैयार कर दिया। असल में यूरोप के लोग अपने यहां प्लेग से इतनी मौत देख चुके थे कि उनके मन से अब जान जाने का डर खत्म सा हो गया था।
अब वो रिस्क लेने से डर नहीं रहे थे और नई दुनिया की तलाश में कहीं भी जाने को तैयार थे और इसी वजह से नए इलाकों की खोज का सिलसिला शुरू हुआ। इन वॉयेजेस का ही एक रिजल्ट कॉलोनियलिज्म और इंपीरियलिज्म के स्प्रेड के रूप में देखने को मिलता है। इसने नई टेक्नोलॉजीज को भी जन्म दिया। इस दौरान मेडिकल फील्ड में कई नई खोजें हुई। आगे जाकर रिसर्च में पता चला कि Europe में दो टाइप्स का प्लेग फैला था। पहला था न्यूमोनिक, इसमें हाई फीवर, ब्लड वॉमिटिंग और तीन दिन के अंदर पेशेंट की मौत हो जाती थी। दूसरा था ब्यूबोनिक, जिसमें पेशेंट की थाइज, जॉइंट्स और बगल में लंप्स निकल आती थी, जिसमें पस और ब्लड आता था और पांच दिन में मौत हो जाती थी। दूसरे टाइप यानी ब्यूबोनिक से ज्यादा मौतें हुई। रिसर्चर्स ने कहा है कि Europe पहले ही फूड क्राइसिस से जूझ रहा था। लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं था, जिससे उनका इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर हो गया था। ऐसे में मरने वालों की तादाद ज्यादा रही। ये वो वक्त था जब लोग प्लेग से मरने की बजाय खुद को कुएं में फेंकना पसंद करते थे। इस ट्रेजेडी के कई दशकों बाद 1894 में फ्रेंच बैक्टीरियोलॉजिस्ट अलेक्जेंड्रे यर्सन ने प्लेग फैलाने वाले बैक्टीरिया का पता लगाया। इस बैक्टीरिया का नाम यर्सीनिया पेस्टिस रखा गया। इसके बाद 1898 में फ्रेंच पॉल लुई सिमन ने बताया कि प्लेग रैट्स, स्क्विरल्स जैसे रोडेंट्स में पाए जाने वाले फ्लीज से फैलता है। जब यह पता चला तो प्लेग के खिलाफ वैक्सीन बनाई गई। लेकिन इतनी जानकारी होने के बाद और वैक्सीन बनने के बाद भी ऐसा नहीं है कि यह बीमारी पूरी तरह से खत्म हो गई थी। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट्स की माने तो अभी भी हर साल लगभग 1000 से 3000 केस प्लेग के आते हैं। लेकिन अब एंटीबायोटिक्स हैं, मॉडर्न सैनिटेशन सिस्टम है, पब्लिक हेल्थ प्रैक्टिसेस हैं, मेडिकल साइंस ने काफी डेवलपमेंट कर लिया है और अब इसका ट्रीटमेंट अवेलेबल है। इसलिए अब इसका प्रकोप इतना ज्यादा नजर नहीं आता। कंक्लूजन। दोस्तों, Europe के इतिहास में Black Death महामारी एक काला अध्याय बनकर रह गई, जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। इसे इतिहास का सबसे बड़ा पॉपुलेशन डिजास्टर कहा जाता है। यह वो भयानक घटना थी जिसने रातों रात Europe की आधी आबादी को मौत की नींद सुला दिया था। Europe के अलावा एशिया और अफ्रीका में भी लाशों के अंबार लग गए थे और Europe ने जो झेला वो शायद दूसरे देशों ने नहीं झेला। लेकिन Europe इससे हारा नहीं, उसने नई नई खोजें की और इससे बाहर निकला। वैसे देखा जाए तो प्लेग नहीं फैलता अगर लोग साफ सफाई का ध्यान रखते। ठीक यही बात हम कोविड के बारे में भी कह सकते हैं। माना कि कोविड की वैक्सीन आ गई है, लेकिन अगर हम पहले ही साफ सफाई का ध्यान रखते तो शायद ये इतना ज्यादा असर न दिखा पाता। खैर, इससे भी दुनिया पर काफी असर पड़ा और एक अलग तरह के वर्ल्ड की शुरुआत भी हुई। studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।